Hello everyone, welcome to Growskills. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास nursery की English worksheet, जिसमें हम पढ़ेंगे कि किस तरह से बच्चों को एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करानी है। उसके लिए मैंने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस रेडी किए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें फिल इन द ब्लैंक्स। बच्चों को सबसे पहले अल्फ़ाबेट्स लर्न होने चाहिए। अल्फ़ाबेट्स लर्न होंगे तभी हम इनको कंप्लीट कर पाएंगे। सो, जैसे यहाँ पर ए, उसके बाद B, C, D, E, F, G, H, इस तरीके से हमको अल्फ़ाबेट्स बच्चों को क्या कराने हैं, लर्न कराने हैं और उनको करवा कर देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट कम्स आफ्टर। यहाँ पर अल्फ़ाबेट्स लर्न होने के बाद जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पी, तो पी के बाद क्या आता है वो लेटर हमें पता होना चाहिए। तो क्या आएगा यहाँ पर, P, Q, T, U, M, N, K, L, इस तरह से। उसके बाद आता है व्हाट कम्स बिफोर। यहाँ पर जो लेटर यहाँ लिखा हुआ है उससे पहले वाला लेटर क्या हो सकता है, तो यहाँ पर क्या आएगा, आर से पहले क्या आता है, क्यू। डब्लू, डब्लू से पहले क्या आता है, वी। डी से पहले सी और जी से पहले एफ। इस तरह से हमें बच्चों को प्रैक्टिस करानी है। नेक्स्ट आता है व्हाट कम्स बिटवीन। यहाँ पर दो लेटर्स लिखे हुए हैं, इसके बीच में क्या आएगा, A, B, C, H, I, J, L, M, N, Q, R, S, इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है match the pictures with their letters. यहाँ पर मैंने पिक्चर्स बनाई है, इसी से रिलेटेड हमने यहाँ पर लेटर्स लिखे हुए हैं। जैसे ये क्या बना हुआ है, डक, डी फॉर डक। ये क्या है, hut, H for hut, K, K for kite. उसके बाद T, T for tree, then fish, F for fish, उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा पॉट, पी फॉर पॉट। इस तरह से बच्चों को पिक्चर्स आइडेंटिफाई करनी है और लेटर्स को मैच कराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है circle the correct letters on it. यहाँ पर हमने कुछ पिक्चर्स बनाई हैं। अब पिक्चर्स को देखकर हमें आइडेंटिफाई करना है कि ये पिक्चर कौन से लेटर से स्टार्ट हुई है। जैसे ये क्या बना हुआ है, एप्पल, तो किससे स्टार्ट होगा? B C A F, A for apple. Next ये क्या बना हुआ है, leaf, M L P R, L, L for leaf. Next cloud, C for cloud. ये क्या बना हुआ है, table, J I T, T for table. Ice cream, I for ice cream. इस तरह से। Next question, circle on the odd one. यहाँ पर हमने सेम लेटर्स लिखे हैं, एक लेटर जो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है उसको हमें क्या करना होगा, सर्कल करना होगा। जैसे यहाँ पर पी पी बी, ये बी आ गया, फिर पी पी, तो इसको हम क्या कर देंगे, circle. Then L I I I I, तो यहाँ हो जाएगा एल। उसके बाद टी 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 जे, ये ऑड वन हो गया। R R P R R P, O O O O, यहाँ पर लास्ट तक हमारा ओ हो गया, ये सी है, तो ये ऑड वन हो गया। इस तरह से इससे क्या होता है, बच्चों को अल्फ़ाबेट्स आइडेंटिफाई करने में हेल्प होती है। नेक्स्ट है identify the capital letters and write their small letters. यहाँ पर हमने इसको आइडेंटिफाई किया, ये कैपिटल लेटर है क्या, सी, इसका स्मॉल लेटर लिखेंगे C. Then D, D, E, E, G, G, इस तरीके से। H, H, I, I, I ऐसे बनाएंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है circle on the wrong letter. यहाँ पर भी हमने लेटर्स को लिखा गया है और रॉन्ग लेटर हमें आइडेंटिफाई करना है। जैसे ये एस बना हुआ है, इनकी हमें शेप और डायरेक्शन देखनी है। ये देखिए ये उल्टा हो गया तो ये हमारा रॉन्ग हो गया। एच एच ये गलत है। उसके बाद एम एम ये गलत है। एन ये अपोजिट हो गया।
इस तरह से हमें आइडेंटिफाई करना है। पी पी पी, ये वाला रॉन्ग डायरेक्शन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, look at the pictures and write their letters. यहाँ पर पिक्चर बनी हुई है ट्री की, तो टी फॉर ट्री, तो टी लिख देंगे। A for apple, A, K for kite, C for car. ये क्या बना हुआ है? जग, जे फॉर जग। उसके बाद lamp, L for lamp. Friends, ये थी nursery की English worksheet. वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।